<laughs> आइए बैठिए, प्लीज बैठिए। कहिए आप लोग क्या लेंगे?
कुछ नहीं, पहले आप लड़की को बुलाइए।
जी।
अच्छा एक मिनट।
हाँ।
नहीं, मैं बिल्कुल नहीं आऊंगी। सुन लिया आपने, जिद मत कीजिए।
क्यों चिल्ला रही है? वो लोग यहीं बैठे हैं, कहीं सुन न ले।
सुनने दो, इसलिए तो चिल्ला रही हूँ।
तुम इसे किसी भी तरह समझा कर लाओ, मैं उनसे बात करता हूँ। लड़की तैयार है, अभी आ जाएगी।
हाँ हाँ,
थोड़ा स्लो है।
हाँ कोई बात नहीं, आराम से तैयार होने दीजिए, हम किसी दिन और आकर देख लेंगे।
अरे बैठो ना, मेरा भाई थोड़ा फास्ट है।
<laughs>
<laughs>
मान जा मेरी बेटी, तू तो मेरी समझदार बेटी है ना।
कभी नहीं।
अरे बाबा,
वो उस फोटो में कौन लड़की है?
अरे यही तो मेरी बेटी है, इसे ही तो आप लोग देखने आए हैं।
लड़की की आंख कुछ ठीक नहीं लगती, शायद डेढ़ है।
छे छे, देखने में तो खूबसूरत लग रही है।
अरे लड़की कैसी भी रहे, तू शादी थोड़े करने वाला है।
मान जा मेरी बेटी। <laughs> अभी तू बाहर जाकर लड़के को देख तो ले, अगर पसंद नहीं आया तो कह देंगे कि जन्म कुंडली नहीं मिल रही है, जाना।
मैं किसी ऐरे गैरे को कॉफी देने कभी नहीं जाऊंगी। पिताजी उनसे कहिए चले जाएं। पिताजी लगता है उसे लड़का पसंद नहीं, हम चलते हैं। अगर वो नहीं गए तो मैं धक्के मार के उन्हें घर से निकाल दूंगी। मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं है।
ए हंसी जाने जा तेरा दीवाना, तेरी अदाओं का मैं हूँ परवाना, तुमसे मिलके जन जाना दिल मेरा खो गया है।
<laughs>
Congratulation mister Ashok, आपकी पिटाई से माइकल का चेहरा भूत से पिटा हुआ चेहरा हो गया।
Thank you.
Take it easy my son.
Our Father what in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses. <coughs>
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
आमीन। क्यों यार, क्रिकेट मैच के लिए मद्रास गया था, क्या हुआ?
हमेशा की तरह हमारी जीत हुई।
ठीक है यार, कांग्रेचुलेशंस।
<laughs> Thank you. अच्छा चलता हूँ।
यार जाते समय रास्ते में जूली को स्कूल में छोड़ देना।
टीचर जी चलिए।
चलती हूँ पिताजी।
ठीक है,
चलिए मामा जी।
Bye Ashok.
Julie,
Good morning teacher. Good morning.
1000 रुपए हो तो दो ना।
किस लिए? बताने की आदत तो है ही नहीं।
Thank you. ए, यहीं रुकना, जाना मत। पिताजी, पिताजी, पिताजी,
तुम यहीं रुको,
पिताजी दरवाजा खोलिए। भैया, भैया बाहर ठंड लग रही है।
रुकिए पिताजी, कहाँ जा रहे हैं? रोज कहीं घूम घाम कर रात को 1-2 बजे आएगा और दरवाजा हमें खोलना पड़ता है। आज एक दिन बाहर रहने दीजिए, तब उसे पता चलेगा।
बाहर बहुत ठंड पड़ रही है बेटा।
पढ़ने दीजिए, तभी अकल आएगी उसको। आप जाइए, जाकर सो जाइए।
ए, मेरे भैया दरवाजा नहीं खोल रहे, चलो तुम्हारे घर चलते हैं।
यार तुझे देखते ही मेरे पिताजी मुझे डांटने लगते हैं। अभी तुझे साथ ले जाऊंगा तो तेरी हालत मेरी हो जाएगी।
जा यहाँ से।
चल यार।
चलता हूँ यार।
यार
ऐसे दोस्त हैं ये। मामा, जूली।
कौन है?
मामा जी मैं हूँ।
अंदर आओ। क्या बात है, इतनी रात को आए हो?
देर से घर गए होंगे, उन्होंने दरवाजा नहीं खोला तो ये यहाँ आ गए।
बेटी, भांजे के लिए एक तकिया और बेडशीट लेकर आओ।
ला दो। गुड नाइट मामा जी।
Good night. अरे भांजे, खाना खाए हो या नहीं?
हाँ जी खा लिया मामा जी।
कहाँ से खाएगा ये खाना? इधर उधर घूम रहा होगा पी पाकर।
बेटी, घर में खाने के लिए कुछ है क्या?
ब्रेड और दूध है।
तो थोड़ा दूध ही ला दो ना।
ठीक है पिताजी।
भांजे, तुम अंदर जाकर दूध पी लो। जाओ ना भांजे।
जी ठीक है मामा जी।
मैं पूछती हूँ, तुम्हें क्या जरूरत है आधी रात को पी कर बाहर घूमते रहते हो? उनका डांटना भी तो गलत नहीं है।
ए सुनो, अगर मुझे उपदेश ही सुनना होता तो यहाँ पर नहीं आता, घर पर ही जाता। हाँ।
कुछ भी करो, मुझे उससे क्या।
ए, एक सिगरेट।
तुम भी कुछ कम नहीं हो। रुको।
ओहो।
क्या ढूंढ रही हो बेटी?
जी कुछ नहीं पिताजी।
माचिस पैंट की जेब में है।
<coughs> ए, पानी दे,
मम्मी, मुझे एक प्रॉब्लम है, इसे सॉल्व कर दो ना।
जब मैं टीवी देखती हूँ तभी ये सवाल पूछता है, जैसे हमेशा फर्स्ट आता है। चुप रहे, मैं 10 मिनट में आती हूँ।
शट।
हाँ, बहुत इमोशनल है ना?
पानी देना, मिर्ची लग रही है। बसंती, अरे बसंती,
आइए पिताजी, आइए।
आइए मामा जी बैठिए।
क्या लेंगे पिताजी?
कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ चाय चलेगी।
अभी लाई।
<laughs> दामाद जी अगले साल भी अपना ही लाओ।
ये लीजिए पिताजी।
अरे क्या बात है, तुम तो बिल्कुल नहीं बदले।
नहीं तो थोड़ा सा ऊंचा हो गया हूँ।
मैं वो नहीं बोल रहा हूँ, आपकी उम्र के लड़के खूब पढ़ लिख कर अच्छी नौकरी में लग गए हैं, आप अभी भी बेरोजगार हो, वो कह रहा हूं मैं।
आपकी उम्र के राम स्वामी कुप्पो स्वामी कब के मर चुके हैं, लेकिन आप अभी तक जिंदा हैं। मैंने कुछ कहा क्या?
अरे क्या बक रहा है? क्या छोटे बड़ों की इज्जत करना नहीं आता? पता है वो कौन है? तुम्हारे भाभी के पिताजी। अपने बड़ों से इसी तरह बात करना सीखा है तुमने?
क्यों भैया, ये मेरी इज्जत करते हैं क्या?
हर समय इसी तरह बकता रहता है। अपने छोटे भाई को देख, MBA खत्म करके फॉरेन में नौकरी करने वाला है, और अपने आप को देख, बेकार में क्रिकेट खेलता रहता है तू। तुझे पालने के बजाय मैंने भैंस पाली होती तो रोज 2-4 लीटर दूध मिलता मुझे।
यार ठंडी बहुत लग रही है ना?
अबे दिसंबर में ठंड नहीं लगी तो क्या गर्मी लगेगी?
मामा, इस ठंडी में 2 पैक पीकर खेलने में बहुत मजा आएगा।
हाँ? नहीं बाबा, जूली आ गई तो गड़बड़ हो जाएगा।
मामा, जूली का स्कूल फंक्शन खत्म होने में 11 बज जाएंगे, तब तक हमारा काम भी खत्म हो जाएगा।
हाँ? ऐसी बात है?
हाँ
ठीक है। ए, अंदर 2 बियर की बोतल रखी है, लेकर आ जाओ।
Thank you thank you.
आहा।
<laughs> ये लीजिए।
चीयर्स। एक्सक्यूज मी, मैं जरा बाथरूम जाके आता हूँ। हाँ? मुझे तुम लोगों पर विश्वास नहीं है, मेरी दारू पी जाओगे। <laughs> ला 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 ला।
अब पी जा।
<laughs> आप क्यों इस तरह पी पी कर तबीयत खराब कर रहे हैं? हाँ? अरे पी पी कर आप मर जाएंगे। छे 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 छे, आपके साथ रहने से मेरी भी बदनामी हो जाएगी। लोग सोचेंगे कि मैं भी आपके साथ मिलकर शराब पीता हूँ। लोग मुझे अपने पास तक नहीं बैठने देंगे, आप समझते हैं? क्यों मामा जी, आपको अकल नहीं है क्या? अपने से आधी उम्र के लड़कों के साथ बैठकर शराब पी रहे हैं? जूली को पता चलेगा तो कितना अफसोस होगा उसे। जूली, तुम कब आई? इन लोगों की बात का बुरा मत मानना, ये लोग सिर्फ आज ही पी रहे हैं, ये लोग हमेशा नहीं पीते हैं। ये सिर्फ शरीर से बिगड़े हुए हैं, लेकिन मन से ये लोग बिल्कुल नहीं बिगड़े। इनका मन एकदम साफ है। मैंने इनको बहुत मना किया पीने के लिए, पर नहीं माने। देख देख देखो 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 कैसे भाग रहे हैं डर कर, गिल्टी कॉन्शियस। देखा जूली, अच्छी बात सुनना भी इनको पसंद नहीं है।
नाटक बंद करो, तुमने भी तो पी है, तुम्हारी शक्ल से पता चलता है।
नहीं नहीं, वो
झूठ मत बोलो, पहले से ही घर और दुकान एक साथ है। पिताजी को हार्ट प्रॉब्लम है, अगर उनको कुछ हो गया तो मेरा कौन है? ये सब जानने के बावजूद भी उनके साथ बैठकर तुम उनको पिलाते रहते हो।
वो अब नहीं पिएंगे।
वो कैसे?
कल देखना।
परमेश्वर तू महान है।
कौन है बेटी? आ? अरे भांजे, अचानक क्या हो गया तुझे? भगवान की पूजा में उतर गया?
गलत बात है, भगवान के बारे में ऐसे नहीं कहते।
ओह ठीक है ठीक है। बेटे, तुझे मैंने इससे पहले मंदिर की तरफ जाते हुए नहीं देखा, कैसे हो गया यह सब चमत्कार? कहाँ से आया यह ज्ञान दृश्य?
कल रात पीते समय।
हाँ, ओहो।
मैंने शाकाहार का व्रत रखा है। अगर मेरे घर वाले होते तो ना ही शराब पीते और ना ही मांस खाते।
अबे ये क्या बकबक कर रहा है?
आप गलत समझ रहे हैं। मैं परिवार की बात कर रहा था कि मेरे परिवार के लोग मांस और मटन नहीं खाएंगे। आपके लिए नहीं, आप हमारे परिवार के नहीं हैं।
तू ऐसे क्यों कर रहा है? अचानक मनौती रखकर बोल रहा है शराब नहीं पीना है।
नहीं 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 नहीं, मैंने आपको पीने के लिए मना नहीं किया। मैंने तो अपनी फैमिली के लिए कहा था। आप मेरी फैमिली के नहीं हैं, आप तो पी सकते हैं।
तू मुझे नीचा दिखाने के लिए कोई आइडिया लेकर आया है?
अरे रे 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 रे, हे भगवान, आप क्या बोले जा रहे हैं? मैं तो सिर्फ ये कह रहा था कि
ये मुझे मालूम है कि तू बार बार अपनी ही बात का रट लगाने वाला है। अब जो कहना है साफ साफ कह दे।
मैंने भगवान के सामने मनौती रखी है कि मेरी फैमिली के मेंबर शराब नहीं पिएंगे, नॉनवेज नहीं खाएंगे। मामा जी, मामा जी,
अब ठीक है ना?
सब ऊपर वाले की मर्जी है। भगवान।
स्वामी शरण अय्यप्पा, बस काफी है।
<laughs>
ஓம் சுவாமியே ஒண்ணாம் திருப்படி சரணம் பொன் ஐயப்பா, சுவாமி பொன் ஐயப்பா, என் ஐயானே பொன் ஐயப்பா, சுவாமி அல்லாதொரு சரணம் இல்லையப்பா.
देखो पीटर का घर इतना जगमग क्यों कर रहा है?
पीटर के घर में अय्यप्पा की पूजा है।
अच्छा, अय्यप्पा की पूजा है।
<laughs>
மூணாம் திருப்படி சரணம் பொன் ஐயப்பா, சுவாமி பொன் ஐயப்பா, என் ஐயானே பொன் ஐயப்பா, சுவாமி இல்லாதொரு சரணம் இல்லையப்பா.
अशोक और स्वामी अय्यप्पा कैसी बातें करते हैं। समधी जी, मैं एक बात कहूंगा, गलत मत मानिएगा। आपका बेटा जब देखो तब उस पीटर के घर में रहता है, उसकी लड़की के साथ घूमता है।
छी छी, वो दोनों बचपन से ही एक साथ पले हैं, दोनों के बीच में ऐसी कोई बात नहीं।
अभी तो ऐसा ही लगेगा, देख लीजिएगा, किसी ना किसी दिन उस लड़की को अपनी बीवी बनाकर घर लाएगा। ऐसा कुछ होने से पहले अपने लड़के को संभाल कर रखिएगा। मैं तो बस यही कह सकता हूं, हमारी बात मानिए या ना मानिए, बेटा आपका है, मुझे क्या। मुझे जो कहना था मैंने कह दिया।
इस लड़की का नाम मंजुला है, बहुत गुणी लड़की है, बीएससी तक पढ़ी है, दिखने में भी बहुत सुंदर है। मैं कह रहा हूँ ना, आप लोगों को वो लड़की जरूर पसंद आएगी। ये देखिए उसका फोटो।
लड़की तो अच्छी है।
अच्छी तो है, तुम भी देख लो।
अच्छी है।
फिर भी क्यों ना एक बार उससे पूछ लें।
उससे क्या पूछना है, हमारी बात को मना थोड़े करेगा।
हाँ ये बात भी ठीक है।
उसे मंगलसूत्र बांधना है, एक अच्छा दिन देख के लड़की देखने जाएंगे, बाकी बातें बाद में।
ठीक है, मैं लड़की दिखाने का इंतजाम करता हूँ।
ए, दूल्हे को देखो कैसे शर्मा रहा है।
क्या कर? ए, छोड़ो छोड़ो, अभी कुछ कंफर्म नहीं हुआ है। तुम सब लोग आकर लड़की को देखना।
हाँ।
अगर लड़की जूली को पसंद आ गई तो मैं शादी कर लूंगा। हाँ?
अगर मुझे पसंद ना आई तो?
तू ऐसा कुछ नहीं कहेगी, लड़की तुझे पसंद आएगी।
देखते हैं।
ए, तुम लोग भी जरूर आना। हाँ?
ए, मैं जरूर आऊंगा।
ये जरूर आएगा, इसे खाना जो है जरूर आएगा।
बेटा सबको चाय दो, लड़का अच्छा है ना? क्या? लड़के को चाय देकर नमस्कार कर लो बेटी। लड़की हमें पसंद है। <laughs>
फिर क्या है, एक अच्छा दिन देखकर शादी का मुहूर्त तय कर दो।
सुनो, इनके भाई का अभी तक शादी क्यों नहीं हुआ?
अरे ये अभी तक 10-5 रुपए के लिए भाई और पिताजी का मुंह देखता है, ऐसे लड़के को कौन लड़की देगा?
मेरे भाई को अगले महीने ड्यूटी ज्वाइन करनी है, इसीलिए इस महीने में हम शादी रख दें तो उसके लिए बेहतर होगा, क्योंकि अगले महीने वो विदेश जाने वाला है। हम इसके लिए तैयार हैं।
अशोक, हम लोग चलते हैं।
मेरा पहला काम यही था। मुझे माफ़ कर देना, मुझे नहीं पता था कि ये लोग तुम्हारे छोटे भाई के लिए लड़की देखने आ रहे हैं, नहीं तो मैं यहाँ कभी भी नहीं आता।
वो लड़की कैसी थी? तुमने उसका चेहरा देखा? मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। अच्छा हुआ तुम तो बाल बाल बच गए। तुम्हारी पर्सनालिटी और टैलेंट को देखते हुए तुम्हें ऐश्वर्या राय जैसी लड़की मिलेगी, देखना।
हाँ, मैं उस लड़की के लायक नहीं। मेरे लिए ऐश्वर्या राय जैसी लड़की मिलेगी। मुझे मेरी शादी होने का कोई गम नहीं है, लेकिन मुझे बता सकते थे कि छोटे भाई के लिए लड़की देखने जा रहे हैं। मैं वहां पर जाता ही नहीं। इससे तो अच्छा यह होता कि वो बोल देते कि उनका दूसरा बेटा मर चुका है।
मेरी बात सुनो, अगर झरने को देखो तो वो गिरता हुआ ही अच्छा लगता है, लेकिन गिरते ही नदी का रूप लेकर बहने लगता है वो। ये तुम्हारे लिए अपमान नहीं, अनुभव है। तुम देखते रहना, किसी न किसी दिन तुम क्रिकेट में बड़े आदमी बनोगे और उस दिन तुम्हारा अपमान करने वाले तुम्हारे सामने सिर झुकाकर बात करेंगे।
रेडी।
फिक्र मत कर, तू अच्छे फॉर्म में है।
Thank you sir.
Ranji trophy में 2-3 सेंचुरी लगा दे, फिर तू तुरंत सेलेक्ट हो जाएगा।
Thank you sir.
All the best, God bless you.
यही मेरा लक्ष्य है सर।
ए, देख कर चलाना, गाड़ी दूसरे की है, कहीं डैमेज ना हो जाए यार।
अरे यार डर मत, कुछ नहीं होगा, बकवास बंद कर। बोतल संभाल कर रखना।
हाँ ये देख, बोतल संभाल के रखी है।
अबे आंख बंद करके गाड़ी चलाता है क्या? हैं?
ए, आंख बंद करके गाड़ी चलाता है क्या? मेरी गाड़ी से आके ठोक दी।
माफ कीजिए सर, नाराज मत होइए।
ए, नाराज नहीं हो तो क्या हूँ? तुम रॉन्ग साइड से आ रहे थे ना?
जी सर, मैं ही रॉन्ग रूट से आ रहा था सर। हम दोनों ही जल्दी में थे, आपकी कार भी डैमेज हो गई, हमारी भी।
हाँ हाँ।
देखिए सर, बैठकर सोचते हैं कि क्या किया जाए।
ए, चोरी और सीना चोरी, अभी पुलिस को बुलाता हूँ।
सर सर सर, पुलिस को मत बुलाइए, वो आपसे भी पैसा लेगा, मुझसे भी पैसा लेगा, हम दोनों आपस में ही कंप्रोमाइज कर लेते हैं।
No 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 compromise.
Sir आप बहुत टेंशन में हैं, एक मिनट प्लीज, एक मिनट सर।
ए, कहाँ जा रहा है?
ए, इसे पकड़। सर पहले रिलैक्स हो लीजिए, एक पैग लीजिए सर, इसे पी लीजिए सर। सर पीजिए ना सर, सभी किसी तरह से दोस्त बनते हैं, हम कार एक्सीडेंट के कारण दोस्त बन गए, प्लीज।
ये बात है, तुम लोग भी पीना।
हाँ हाँ, मैं भी, I will also have a pack. डाल यार।
Cheers, thank you.
ये क्या सर, इसमें thanks की क्या बात है।
आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई।
You are welcome sir. One more pack sir.
आप भी पीजिए ना।
मैं पी रहा हूँ सर।
पानी सर?
नहीं नहीं, पानी नहीं।
Excuse me sir, क्या आपके पास सेल फोन है?
Yes ऑफ कोर्स, ये लो।
Thank you. Hello, police station? जी बात यह है कि एक आदमी दारू पीकर गाड़ी चला रहा था और मेरी कार को ठोक दिया। उसने बहुत दारू पी रखी है, बहुत। हाँ सर, आप जल्दी आ जाइए, मैं उसे कहीं नहीं जाने दूंगा, पकड़ कर रखूंगा। Thank you.
ए, हाथ में क्या है?
Progress report.
ला दिखाओ। तुम भी।
गए काम से।
हे, ये क्या मार्क्स मिले हैं तुम्हें? हाँ, 10, 22 हैं? लगता है मेरा नाम खराब करके रख दोगे। जब मैं स्कूल में पढ़ता था तो कितने मार्क्स लाता था जानते हो? 95, 96। तुम तो ऐसे ही हो। अच्छा पढ़ लिख कर मेरी तरह बनने की कोशिश करना, समझे? हाँ, जाओ जाकर तुम्हारे पिताजी को दिखाओ।
डैडी, प्रोग्रेस रिपोर्ट पर दस्तखत कर दीजिए ना।
दिखाओ। इतने खराब मार्क्स हैं तुम लोगों के, हैं? अगर तुम लोग इस तरह पढ़ोगे तो अशोक चाचा की तरह बेकार हो जाओगे तुम लोग।
क्या करें, अगर कुछ डाउट पूछते हैं तो हमें कोई सिखाता नहीं।
ठीक है ठीक है, अगले महीने से एक ट्यूशन मास्टर का इंतजाम कर दूंगा, ठीक है? कैसा कलम है ये, ठीक से लिखता भी नहीं है, पहले इसको बदलना होगा। लो।
भैया, आज मेरे दोस्त की शादी है, 500 रुपए चाहिए।
हाँ? किस लिए?
उसे गिफ्ट देने के लिए। और क्या है?
गिफ्ट ले जाकर क्या करेगा? इससे कमाने वाला नहीं बन जाएगा तू। ए, उन लोगों को मालूम है तू निकम्मा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, खाली हाथ जा।
उसकी शादी में खाली हाथ कैसे जाऊं भैया, शर्म आती है।
इस तरह बेकार घूमने से तुझे शर्म नहीं आती है क्या? जा जा, बेकार की बातें मत कर।
पेन बदलने से कुछ नहीं होगा, कैरेक्टर बदलना होगा। जूली, जूलो आओ, चलो चलते हैं।
हाँ चलो।
क्यों भांजे, उस भाई को देने के लिए 15,000 रुपये दिए थे, वो दे दिए?
जी दे दिए मामा जी।
हाँ। अरे भांजे, तू कोई गिफ्ट नहीं देगा क्या?
नहीं मामा जी, वो मेरा क्लोज फ्रेंड है, अगर मैं गिफ्ट ले जाऊंगा तो वो नाराज हो जाएगा, कहेगा कि मुझे पराया समझा है क्या, गिफ्ट देकर मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। जूली उसकी फ्रेंड नहीं है, इसलिए वो ले जा रही है।
अच्छा ठीक है, जाओ।
बाय मामा।
भांजे, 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 भांजे रुको, रुक जाओ भांजे, भांजे रुक जाओ, रुको भांजे।
रुको, पिताजी आ रहे हैं।
क्या बात है मामा जी?
कितना भी गहरा दोस्त क्यों ना हो, लेकिन खाली हाथ नहीं जाना चाहिए। आज की दुनिया में अपना सगा भाई भी होगा ना, तो खाली हाथ आने पर इज्जत नहीं देता है। तू ये अंगूठी उसे दे देना। ए, क्या हो गया?
नहीं मामा जी, नहीं रहने दीजिए।
मैं जो बोलता हूँ वो सुनो, तुमसे बुजुर्ग हूँ, गलत थोड़ी बोलूंगा। अब जाओ भी, चलो चलो, अब जल्दी निकलो, शाम को जल्दी आना।
नमस्ते जी।
नमस्ते।
ये क्या कर रहे हैं आप? दोनों ही छोटी उम्र वाले हैं, आप अपनी लड़की को उस लड़के के साथ बाइक पे भेज रहे हैं?
तो क्या हुआ, क्या वो लोग भाग जाएंगे? क्या ना समझी की बात करते हो?
नहीं, मैं ऐसा नहीं कह रहा था।
ए, वे दोनों बचपन के दोस्त हैं, एक साथ खेले खाए हैं, दोनों के मन में कोई गलत भावना नहीं है। अगर उनको पता चला कि मुझे शक है तो वे मर जाएंगे।
नहीं, मैं इसलिए नहीं बोला।
क्या नहीं बोला? मुझे जो गलत नहीं लगा वो तुझे कैसे लगा? निकल जा जल्दी से यहाँ से।
हाँ?
<laughs> और उसके बाद सब ठीक है।
<laughs>
क्या बात है, दोनों बहुत हंस रहे हो।
कुछ नहीं पिताजी।
अरे भाई मुझे भी बताओ, मैं भी हंस लूं।
वो क्या है पिताजी, हम शादी में गए थे तो डाइनिंग हॉल पे खाने पहुंचे, तब पता चला कि लड़के के पिताजी हमारे पुराने स्कूल मास्टर हैं।
अरे खाओ खाओ। हाँ खाओ।
नहीं खाना।
सर नमस्ते सर।
हाँ? तुम कौन?
मुझे नहीं पहचाना सर, आपका पुराना स्टूडेंट अशोक 8th standard में पढ़ता था। इसका नाम जूली है।
नमस्ते सर।
सब अच्छे तो हो ना?
हाँ सब अच्छा है सर। नमस्ते माँ जी।
नमस्ते।
आओ।
इसमें हंसने की क्या बात है?
<laughs>
बताती हूँ पिताजी।
तुम लोग दूल्हे के दोस्त हो क्या?
<laughs>
लेकिन लड़की के पिताजी को भी अच्छी तरह जानते हैं।
वो कैसे?
हमारे पुराने मास्टर जी हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं। <laughs>
उनके मन के मुताबिक ही उनकी पत्नी भी बहुत अच्छी है।
जी हाँ।
उनके पत्नी से आप कब मिले?
अभी यही हम लोग उनसे डाइनिंग हॉल में मिले हैं। दोनों कितने प्यार से एक दूसरे को खाना खिला रहे थे।
क्या खिला रहे थे?
पापड़ खिला रहे थे।
फिर क्या हुआ?
<laughs> डाइनिंग हॉल में जाकर देखा, हंगामा हो गया था।
क्या?
<laughs> वो मोटी औरत थी, उनकी पत्नी थी मामा। <laughs>
तो फिर वो दूसरी औरत कौन थी?
वो औरत उनकी नौकरानी थी।
ले तुम भी खाओ।
क्यों जी?
<laughs> फिर क्या हुआ?
चलो मैं खाना लगाती हूँ। आइए ना पिताजी खाना खाने। आइए ना।
मैंने पहले ही कहा था ये लड़का उसको घर लेकर आने वाला है। आखिर मेरी बात सही हो गई ना? अब पड़ गया ना पत्थर तुम लोगों के सर पर। निकल जाए इस घर से।
तो फिर चलें?
हम लोगों को क्यों बुला रहा है?
क्या कहा? मुझे इस घर से निकालने का हक आपको किसने दे दिया? यह हक मिस्टर सुंदरराजन का है, जो मेरे पिताजी हैं, और किसी को भी नहीं है। ये घर हमारे पुरखों का है, इस पर जितना हक आपका है उतना ही हक मेरा भी है। इसलिए इस घर से अगर जाएंगे तो हम सब लोग ही जाएंगे। इसे बेचकर जो कुछ भी मिलेगा उसके शेयर कर लेंगे। ओके? रहना होगा तो सभी इस घर में रहेंगे। सोच समझकर जवाब देना।
रहने दो इसको यहीं पे।
आओ।
Sir bill. हाँ thanks.
क्या हुआ?
अरे यार हम तो फंस गए।
क्यों यार?
मैं पर्स लाना भूल गया हूँ।
अरे बाप रे, क्यों यार मेरे सिर पर इतना बड़ा पत्थर डाल रहा है? देखना आज के दिन मैं भी अपना पर्स नहीं लाया यार।
हाँ, अगर तू पर्स लाता भी तो क्या उसमें डॉलर और क्रेडिट कार्ड होते? अब तो हमें यहाँ बर्तन धोने ही पड़ेंगे। बिल तो 400 रुपये से ऊपर का है, अब क्या किया जाए? ये
इंटरनेशनल फ्रॉड है, खुद ही गलती करेंगे और हमें फंसा देंगे। <laughs> ऐसे हैं वो लोग।
यार एक आइडिया है, आजा।
आइडिया?
Good morning sir.
हैं?
Sorry sir, लगता है आप उस दिन के हादसे को अब तक नहीं भुला पाए हैं। उसके लिए मुझे बहुत अफसोस है। मैं उस दिन के प्रायश्चित के लिए आपका ये बिल मैं भरना चाहता हूँ।
अरे मेरा बिल भरने वाला तू कौन होता है? मेरा तुझसे कोई रिश्ता नहीं, जा यहाँ से।
देखिए सर, अगर किसी से गलती हो जाए तो क्या उसे माफ़ नहीं किया जाता?
ए, तुम जैसे लोगों को कभी भूल के भी माफ नहीं करना चाहिए। निकल जाओ यहाँ से।
ठीक है सर, अगर मेरा यहाँ रहना अच्छा नहीं लगता तो जाता हूँ, लेकिन आपका बिल मैं ही भरूंगा।
अबे मैं भिखारी नहीं हूँ, मेरे पास पैसा है, मैं भर दूंगा। अगर पैसा नहीं भी होगा तो इस होटल में आटा पीसूंगा, लेकिन तेरे पास नहीं आऊंगा। है, जाओ यहाँ से।
अब ठीक है सर, मैं जा रहा हूँ।
ये पक्का फ्रॉड है, इस पर विश्वास नहीं करना चाहिए। बिल भरने की बात कहकर ठग लेगा हमें। हमें होशियार रहना चाहिए इनसे। <laughs> आप लीजिए। <laughs>
<laughs> सर बिल मैं भर देता हूँ।
हैं? नहीं नहीं, कोई जरूरत नहीं है, मैं भर लूंगा, जाओ।
बिल सर भर देंगे।
ओके।
आओ चलो।
हाँ हाँ। ए, पहले पता होता तो 2 फ्रूट सलाद और खा लेते।
अबे भूखड़ किसी दिन तो मरवाएगा, चल भाग यहाँ से।
Excuse me sir, bill sir.
Thank you. <laughs> ये क्या है? 2 फ्रूट सलाद का बिल 500 रुपए हो गया?
नहीं सर, आपका बिल सिर्फ 60 रुपए है, लेकिन उस टेबल पर जो लोग थे उन्होंने कहा उनका बिल आप देंगे, इसलिए 500 रुपए है सर।
हाँ।
मुझे ऐसी ही रंगोली आती है, मुझे नहीं मालूम आप कैसे बनाती हैं। कल से मैं वैसा ही करूँगी। कॉफ़ी बना देती हूँ और बच्चों को उठाकर नहला देती हूँ। तब तक आप अशोक के भैया को कॉफ़ी दे दीजिए। मैं टिफ़िन रेडी कर देती हूँ, आप जाकर नहा लीजिए।
ये कल का बचा हुआ खाना है।
इन्हें फेंकना क्यों है? मिक्सर में पीसकर पापड़ बना देती हूँ।
बस बेटी,
ये तो कमाल हो गया, आज खाना इतना स्वादिष्ट क्यों लग रहा है?
ये खाना जूली ने बनाया है।
वही तो, तेरा खाना होता तो अब तक उल्टी हो जाती।
हम हमेशा से पुराने चावलों को फेंक देते थे, लेकिन उस लड़की ने उसके पापड़ बना दिए।
मम्मी, मुझे मैथ्स में डाउट है।
देख रहे हो ना, मैं खाना खिला रही हूँ, बाद में आती हूँ, जाओ यहाँ से।
बहू, थोड़ी दाल दो।
मम्मी को डिस्टर्ब मत करो, मैं सिखा देती हूँ। <laughs> चलो, ये सब याद करना, ठीक है? जो मैं बताती हूँ वही बोलना, हाँ, और सब याद करना। ये इसका स्क्वायर रूट है, ठीक है? और उसके बाद इसे माइनस करना, फिर प्लस करना, और फिर उसके बाद जो मिलेगा वो उसका स्क्वायर रूट होगा, ठीक है?
पिताजी के इंश्योरेंस के पैसे से तुमने कैमरा क्यों खरीदा?
तुम्हारे क्रिकेट टीम में सिलेक्ट होने तक बस यही मेरा काम है। जब तुम सिलेक्ट हो जाओगे तो तुम लाखों रुपए कमाओगे, तब मुझे वापस कर देना, ठीक है?
ठीक है।
अब मेरे स्कूल का वक्त हो गया, मैं चलती हूँ। All the best, bye.
Bye.
मैं जो बोल रही वही सही है।
नहीं सुनो,
नहीं नहीं, जंगल में।
मेरी बात सही है।
ये लो कॉफी।
पहले कॉफी तो पियो, कभी मेरी बात माना करो।
मैंने कहा ना मेरी बात सही है। हमेशा तुम अपनी मनमानी करती हो और फंस जाती हो।
अब चुप भी करो।
नहीं, मेरी बात सही है, जो मैं कहती हूँ वही सही है।
मैं सच कह रही हूँ।
चुप करो।
ये क्या बहस हो रही है?
कुछ नहीं भाभी, ये पंकजम पूछ रही थी कि राम और सीता ने अपनी पहली दिवाली कहाँ पर मनाई थी। अब मतलब दोनों मिथिला में ही मनाए होंगे मैंने कहा, लेकिन ये मल्लिका बोल रही मिथिला में नहीं कहीं और मनाई होगी। अब बताओ इसको मैं क्या बोलूं?
शादी के बाद वो दोनों तो वन में चले गए, फिर कहाँ मनाई होगी तुम ही बताओ। इसी बात पे बहस कर रही है।
शादी के थोड़े दिन ही बाद ही तो उन्होंने वनवास ले लिया था, तो जंगल में ही मनाई होगी अपनी पहली दिवाली, यही कह रही हूँ मैं।
नहीं, उन्होंने मिथिला में ही मनाई थी, मैं जानती हूँ।
अच्छा, तुम सब जानते हो।
जंगल में मनाई होगी।
मिथिला में
एक्सक्यूज मी, मैं कुछ बताऊं?
इतिहास पढ़ के जब मुझे नहीं मालूम, तू तो क्रिश्चियन है, फिर तुझे कैसे मालूम?
मुझे मालूम है, गलत हो तो माफ कर देना।
तो चल बता।
जी आंटी जी, राम के अवतार के बाद ही कृष्ण ने अवतार लिया और कृष्ण ने अवतार लेकर नरकासुर का वध कर दिया। उसी दिन दिवाली मनाते हैं। यानी कि जब राम थे तब दिवाली थी ही नहीं, तो दिवाली कैसे मनाएंगे राम जी?
अरे वाह, ये क्रिश्चियन होकर भी हमारे धर्म के बारे में बहुत कुछ जानती है।
सुनिए जी, मैं कुछ कहूँ तो आप बुरा नहीं मानेंगे ना?
बोलो।
जूली, उसके आने के बाद मुझे बहुत मदद मिल रही है। घर का सारा काम करती है, बच्चों को भी संभालती है। आपका भाई और वो बचपन के दोस्त हैं, वो एक दूसरे को अच्छी तरह समझते हैं। अगर उनकी शादी कर दें, एक बार दोनों से पूछ लें तो?
मैं भी यही सोच रहा था। दुनिया के लोग भी उल्टा सीधा बक रहे हैं, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। पिताजी, आप क्या सोचते हैं?
ये हम लोग नहीं कह सकते, ये उन दोनों को ही सोचना होगा। लेकिन मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
<laughs> नहीं, आप लोग गलत सोच रहे हैं। जूली और मैं, हम दोनों ही बचपन के दोस्त हैं। शादी के बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं है। हम लोग हमेशा से दोस्त रहे हैं और आखिरी दम तक दोस्त ही रहेंगे।
वही कमाल की बात है, क्या दोस्त शादी नहीं करते हैं क्या?
देखिए, शादी के बाद पति पत्नी दोस्त तो बन सकते हैं, लेकिन दोस्त पति पत्नी कभी नहीं बन सकते। ये दोस्ती के नाम पर एक कलंक होगा, और शादी के नाम पर भी। लोग कहते हैं कि एक बार देखने से ही प्यार हो जाता है, लेकिन दोस्ती का ऐसा कुछ नहीं है। एक दूसरे को समझने पर ही दोस्ती हो जाती है। ऐसी दोस्ती सबको नसीब नहीं होती। हमें दोस्त ही रहने दीजिए, समझने की कोशिश कीजिए प्लीज।
देखो, हम कहते हैं कि आजकल के बच्चे बिगड़े हुए हैं। हम बड़े लोग भी दोस्ती और मोहब्बत का अंतर नहीं समझ पाते। मुझे तुम दोनों पर फक्र है। पहले हम दोनों भी दोस्त थे, लेकिन बाद में हम लोग प्यार करने लगे। ऐसा ना कहकर तुमने जो कहा कि आखिरी दम तक दोस्ती निभाओगे, इस पर मैं अपना सर झुकाता हूँ।
दुनिया के लोग तेरे बारे में बोलते रहे, मैंने उनका विश्वास किया, तेरा नहीं। मुझे माफ कर देना।
हमारी दोस्ती पर तुम्हारे घर वालों को ही विश्वास नहीं था तो दूसरे क्या विश्वास करेंगे? इसके लिए हमें कुछ ना कुछ तो करना होगा।
वो कैसे?
तुम शादी क्यों नहीं कर लेते?
मजाक कर रही हो क्या?
नहीं अशोक, तुम्हारी शादी होकर तुम्हारी बीवी आ जाएगी तो हमारी दोस्ती पर कोई भी शक नहीं करेगा।
तो तुम ही क्यों नहीं शादी कर लेती? तुम्हारी शादी हुए बिना मैं कैसे शादी कर सकता हूँ?
देखो अशोक, मुझे भी तो शादी करनी ही है। मैं बिना शादी के कैसे रह सकती हूँ? लेकिन जरा सोचो, अगर तुम लड़का देखने जाओगे और कोई पूछे कि तुम मेरे कौन हो, तो मैं क्या जवाब दूंगी अशोक? बोलो। अगर तुम बोलोगे कि मेरी दोस्त है तो कोई तुम पर विश्वास नहीं करेगा अशोक।
तुम अगर अपनी बीवी के साथ मुझे लड़का देखने जाओगे तो हमें कोई कुछ नहीं बोल सकता। मेरी खुशी के लिए तुम पहले शादी कर लो अशोक, करोगे ना मेरे लिए? क्या तुम मेरी दोस्ती के लिए इतना भी नहीं कर सकते अशोक?
ठीक है, और अगर मेरी बीवी को भी हमारी दोस्ती पर शक हुआ तो?
तुम अच्छे हो अशोक, तुम्हारे साथ भी अच्छा ही होगा। हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए। चलो चलते हैं, देरी हो रही है।
हाँ ठीक से, हाँ बैठ जाओ, थोड़ा पास पास बैठो। रेडी? कौन हो तुम? चलो हटो।
इडियट।
हाँ रेडी रेडी, स्माइल। चल जल्दी चढ़ यार, चल।
अरे आ रहा हूँ यार, आ रहा हूँ।
चल चल जल्दी।
हाँ।
3 दिन से लगातार प्रोग्राम चल रहे हैं। नासिक कब जाएंगे, ऊटी कब जाएंगे?
ए यार, सभी कंपार्टमेंट फुल हैं, जिस जिसको जहां जगह मिले बैठता जाए।
ए आजा।
चलो।
टेस्टी है बहुत। ऐसे क्या देख रहे हो? ये इम्पोर्टेड मुर्गे की टांग है, बहुत टेस्टी है। खाना है क्या? नहीं खाना है तो मत खाना, मैं हम खाएंगे ना।
<laughs> सिगरेट पियोगे?
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा ये लो।
Sorry sir.
ए टीटी आ रहा है यार।
Ticket please. हम दोनों का। अरे उतर। अबे टिकट के लिए पैसे नहीं है, पाइप वाला सिगरेट पीता है।
माफ कर देना भाई साहब, नौकरी ढूंढने के लिए जा रहा हूँ।
नौकरी ढूंढने जा रहा है? हम बीड़ी पी रहे थे तो हमें लुखा समझ रखा है। चल मुर्गा बन, मुर्गा बन, बन मुर्गा। हम जब तक नहीं उतरते हैं ऐसे ही रहना, समझा? बीड़ी निकाल। चल यार, हमारा स्टेशन आ गया।
ए, अगले स्टेशन पर नहीं उतर सकते?
अगले स्टेशन उतरेगा। तू मैरिज कवरेज के लिए आया कि रिसेप्शन कवरेज के लिए? चल।
हाँ। आना यार।
सुनो, मैं जरा बाथरूम होकर आता हूँ, पकड़ो।
हाँ? क्या यार, कितना टाइम लगाया बाथरूम में?
பெண்ணே நீயும் பெண்ணா பெண்ணாகிய ஓவியம், ரெண்டே ரெண்டு கண்ணா ஒவ்வொன்றும் காவியம். ஒரு மூன்றாம் பிறையைச் சுற்றி தங்க ஜரிகை நெய்த நெற்றி, பனிப்பூக்கள் தேர்தல் வைத்தால் அடி உனக்கே என்றும் வெற்றி. பிரம்மன் செய்த சாதனை உன்னில் தெரிகிறது, உன்னை எழுதும் போதுதான் மொழிகள் இனிக்கிறது.
क्यों भाई, फुल पैंट सीने का कितना लोगे?
150 रुपया।
अरे बाप रे, फुल पैंट सीने का 150 रुपये?
इससे पहले क्या कभी पैंट नहीं सिलवाई?
पैंट
हाफ पैंट सीने के लिए कितने लोगे?
50 रुपए।
तो ठीक है, हाफ पैंट ही सिल दो, लेकिन लंबाई थोड़ा ज्यादा रखना।
कितना रखूं?
इतना, एड़ी तक।
हाँ?
कितना घूमेगी तू? अभी तो मद्रास जाके आई, अब कहाँ जा रही है?
सॉरी।
अच्छा ठीक है, जरूर चलेंगे, लेकिन एक हफ्ते से ज्यादा नहीं लगेगा ना? नो,
एक हफ्ता नहीं लगेगा।
ठीक है। हमारे साथ और कौन कौन आ रहा है? <laughs> ए, तेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं आ रहा है ना?
हाँ मल्ली।
ए, बोल ना, चुप क्यों हो गई?
ए, कुछ देर चुप रह।
कुछ तो बोल।
ए, वो कौन है?
पता नहीं, लेकिन फोन करने के लिए वेट कर रहा है।
तू फोन कट मत कर और वहीं पे खड़ी रह, मैं 5 मिनट में पहुंचती हूँ।
ओके ठीक है। हाँ हाँ ओके, हाँ हाँ हाँ, मैं सुन रही हूँ।
ए, कहाँ है वो लड़का?
कुछ देर पहले तो यहीं खड़ा था। कौन है, तू जानती है क्या?
जानने के लिए ही तो आई थी, लेकिन वो चला गया। ठीक है, मैं चलती हूँ।
चल बाय।
चाचा जी, आपने कहा था कि आप मुझे वॉकमैन खरीद कर दोगे, लेकिन अब तक नहीं लेकर दिया।
एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेकर आओ, वॉकमैन क्या तुझे म्यूजिक सिस्टम खरीद कर दे दूंगा, ठीक है?
चाचा जी माउथ ऑर्गन,
जरा वो माउथ ऑर्गन दिखाइए। कितने का है?
150 सर।
ये लो।
Thank you.
Thank you. चलो।
ये चलो चलो चलो।
हे हेलो, एक्सक्यूज मी, हेलो सुनो, हेलो एक्सक्यूज मी, मेरी बात सुनो। अरे सुनो तो।
अरे भाई क्या कर रहे हो?
हेलो।
अरे अरे सरेंडर करो ना।
हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, मैंने कह दिया ना मुझे पसंद नहीं है।
अरे कमाल है
पर क्यों पसंद नहीं है?
मुझसे बिना पूछे छोटे भाई की शादी कर दी, तब मैंने कुछ कहा?
भाई, उस दिन हम लोगों से गलती हो गई तो इसमें इतना गुस्सा होने की क्या बात है? तू जिंदगी भर कुंवारा रहेगा क्या?
मैंने ऐसा तो नहीं कहा, मुझे ये लड़की पसंद नहीं है बस।
एक बार देख तो लो अशोक, फिर बताना पसंद है या नहीं।
वो चाहे कितनी भी सुंदर हो, मुझे नहीं चाहिए।
जल्दबाजी मत कर बेटा, लड़की वाले अपने दूर के रिश्तेदार हैं। बहुत सालों के बाद पिछले हफ्ते एक फंक्शन में मिले थे। अगर दोनों घरों के बीच संबंध हो जाए तो दोनों घरों के लिए अच्छा होगा। अगर हम नहीं गए तो ये अच्छा नहीं होगा।
तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ?
एक काम करते हैं, हम लड़की को देखने चलते हैं। अगर लड़की पसंद नहीं आई तो कह देना कुंडली मेल नहीं खा रही है।
अच्छा ठीक है, मैं चलता हूँ, लेकिन उस लड़की को मना करने के लिए चल रहा हूँ। लेकिन तुम मत चलना, अगर तुम चलोगी तो मैं कंफ्यूज हो जाऊंगा।
ठीक है बाबा, मैं नहीं आऊंगी।
<laughs> आइए बैठिए, प्लीज बैठिए। कहिए आप लोग क्या लेंगे?
कुछ नहीं, पहले आप लड़की को बुलाइए।
जी।
अच्छा एक मिनट,
हाँ।
नहीं, मैं बिल्कुल नहीं आऊंगी। सुन लिया आपने, जिद मत कीजिए।
क्यों चिल्ला रही है? वो लोग यहीं बैठे हैं, कहीं सुन न ले।
सुनने दो, इसलिए तो चिल्ला रही हूँ।
तुम इसे किसी भी तरह समझा कर लाओ, मैं उनसे बात करता हूँ। लड़की तैयार है, अभी आ जाएगी, थोड़ा स्लो है।
हाँ हाँ।
हाँ कोई बात नहीं, आराम से तैयार होने दीजिए, हम किसी दिन और आकर देख लेंगे।
अरे बैठो ना, मेरा भाई थोड़ा फास्ट है।
<laughs>
<laughs>
मान जा मेरी बेटी, तू तो मेरी समझदार बेटी है ना।
कभी नहीं।
अरे बाबा,
वो उस फोटो में कौन लड़की है?
अरे यही तो मेरी बेटी है, इसे ही तो आप लोग देखने आए हैं।
लड़की की आंख कुछ ठीक नहीं लगती, शायद डेढ़ है।
छे छे, देखने में तो खूबसूरत लग रही है।
अरे लड़की कैसी भी रहे, तू शादी थोड़े करने वाला है।
मान जा मेरी बेटी। <laughs> अभी तू बाहर जाकर लड़के को देख तो ले, अगर पसंद नहीं आया तो कह देंगे कि जन्म कुंडली नहीं मिल रही है, जाना।
मैं किसी ऐरे गहरे को कॉफी देने कभी नहीं जाऊंगी। पिताजी उनसे कहिए चले जाएं। पिताजी लगता है उसे लड़का पसंद नहीं, हम चलते हैं। अगर वो नहीं गए तो मैं धक्के मार के उन्हें घर से निकाल दूंगी। मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं है।
ए हंसी जाने जा तेरा दीवाना, तेरी अदाओं का मैं हूँ परवाना, तुमसे मिलके जन जाना दिल मेरा खो गया है।
अरे यार ये सब क्या है? बर्थडे वगैरह चल रहा है?
क्या बात करते हो यार, मैं क्या कर रहा हूँ, ये सब जूली का काम है।
ओ जूली कर रही है, तभी तो मैं सोचा कि।
माँ जल्दी आओ। क्या कर रही थी अब तक? अब वहां देखो, मेरे इंतजार में अभी तक केक नहीं काटा। सब तुम्हारी वजह से। मेकअप में कितना टाइम लगाती हो।
ठीक है ठीक है, चलो।
Happy birthday.
Thank you.
Happy birthday.
Thank you.
Happy birthday.
Thank you.
सब लोग तो आ गए, अब किसका इंतजार? केक काट लो बेटा।
वो क्या है कि एक वीआईपी आने वाला है।
बेटी तुझसे भी वीआईपी और कौन हो सकता है?
जूली आ गई।
हाँ।
Many many happy returns of the day.
Thank you. Julie आने में इतनी देर क्यों कर दी?
सॉरी यार, स्कूल में देर हो गई, अब माफ कर दो प्लीज।
ठीक है, केक काटो।
तो यही वीआईपी के लिए वेट हो रहा था क्या?
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you.
Thank you, thank you.
क्या कर रहे हो?
ये लो।
ना।
ए, पूछ लो। ए नंदिनी, यहाँ ये लो। हे हाय, हे क्या बात है, हे एंजॉय योरसेल्फ। हाँ,
चाहे कितनी क्लोज फ्रेंड क्यों ना हो, क्या इस तरह से कोई मजाक मस्ती करता है क्या?
सॉरी सॉरी नंदिनी, आने में थोड़ी देर हो गई।
It's okay.
ये क्या कि दुपट्टे को कमर में क्यों बांधा? इसको निकालकर कंधे पे डालोगी तो अच्छी लगोगी तुम। ओह, ये क्या फिर से लिपस्टिक ज्यादा लगा ली? इसे लाइट ही रखो, ये अशोक को पसंद नहीं है। कैजुअल रहना ही अशोक को पसंद है। ये क्या सिर्फ एक ही गुलाब लगाकर घूम रही हो? मुंबई की लड़की की तरह सिर में चमेली का फूल लगाया करो, वही मुझे भी पसंद है और अशोक को भी। ओहो, नेल पॉलिश भी लाइट लगाया करो, ठीक है? ओहो, किचन में थोड़ा काम है, मैं चलती हूँ। सॉरी सॉरी सॉरी, उसकी पसंद नापसंद तो मैंने बता दी तुम्हें, लेकिन तुम्हारी पूछना ही भूल गई। बताओगी नहीं? बताओ तुम्हें क्या पसंद है? मैं अशोक को जाकर सब कुछ बता दूंगी।
आप उनका नाम जरा इज्जत से लिया कीजिए।
लड़के के बारे में ठीक से जाने बिना तू प्यार कर बैठी और हमने भी सोचे बिना सगाई कर दी। अब देखो, सुबह से तू बोल रही थी कि मेरे गए बिना अशोक केक काटेगा नहीं, लेकिन क्या हुआ? मगर उसने साबित कर दिया कि उसके लिए जूली ही वीआईपी है। कल को शादी के बाद ऐसा कुछ हुआ तो इसका जिम्मेदार कौन है? तू ही ना। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, तू उसे पूछ ले, जान ले कि उसके लिए कौन वीआईपी है, तू या जूली। बाद में तुझे पछताना न पड़े।
अगर उन्होंने कहा जूली तो?
क्या सगाई हुई है, शादी तो नहीं हुई, उसे तोड़ देंगे।
Julie, Julie, अरे जूली, जूली,
डियर फ्रेंड अशोक, मैं तुम्हें छोड़कर जा रही हूँ कुछ दिनों के लिए। हमारा दूर रहना ही अच्छा है। तुम्हारी शादी के लिए मेरी तरफ से एडवांस कॉन्ग्रेचुलेशंस। प्लीज ढूंढने की कोशिश मत करना।
हेलो नंदू।
जूली सुनो, तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ हैं? उनके सिग्नेचर चाहिए, उसके बाद तुम्हें नौकरी मिलेगी।
सॉरी मैडम, मेरा कोई नहीं है, मैं अनाथ हूँ।
ओके कोई बात नहीं, 500 रुपये भर के फॉर्म फिलअप कर दो।
Thanks madam. Excuse me.
तुम यहाँ क्या कर रही हो?
क्योंकि तुम दोनों के बीच में दीवार नहीं बनना चाहती।
तुम्हारे यहाँ आने से क्या हम खुश रहेंगे?
कल बर्थडे पार्टी में तुम्हारी माँ ने भी ऐसा ही कहा।
मेरी माँ ने ही कहा था ना, मैंने तो नहीं कहा।
आपने ही तो ऐसा कल कहा था कि मैं अशोक की इज्जत नहीं करती।
हाँ, जिनसे मैं शादी करने वाली हूँ उन्हें मेरे सामने इज्जत से बुलाओ। जब मैं नहीं हूँ तब जैसा जी में आए बुलाओ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
कभी भी कोई भी हमारी फ्रेंडशिप को नहीं समझता, हमेशा गलत समझते हैं।
और तुम्हारे इस तरह चले आने से क्या सब कुछ ठीक हो जाएगा? सब लोग यही कहेंगे तुम्हारा रिश्ता नाजायज था, इसलिए शादी की बात चलते ही तुम यहाँ चली आई। अगर ये नहीं कहेंगे तो कहेंगे मेरे आते ही रिश्ता खराब हो गया। ये अच्छा लगेगा तुम्हें? इतनी पुरानी दोस्ती, हम दोनों की शादी होते ही तुमने इतनी जल्दी खत्म कर दी। जिम्मेदार तो मैं ही बनूंगी ना। लोगों को बुराई नजर आती है, अच्छाई नहीं। तुम्हारे इस तरह से यहाँ चले आने से क्या वो मेरे साथ खुश रहेंगे? तुम रहोगी तो जरूर खुश रहेंगे। अब चलो भी प्लीज। ये अनाथ नहीं है, इसके रिश्तेदार हैं। <laughs>
दीजिए, मैं उठा लेती हूँ।
नहीं नहीं, मैं उठा लूंगी। और तुम मुझे आप कहकर मत बुलाओ, ठीक है? <laughs>
माँ, शादी डॉक्टर के साथ कराने की बजाय मेरी बहन की शादी एक वीडियो कवरेज करने वाले से कर रही हो। तुम्हें दूसरा लड़का नहीं मिला क्या?
अरे उसकी तकदीर खराब है। हमने सोचा था कि लड़का कंप्यूटर पढ़ के अमेरिका में काम करता है, लेकिन वो लोगों के आने के बाद पता चला कि वो उसका बड़ा भाई है और छोटे वाले भाई की शादी तो पहले हो चुकी है और वो अमेरिका जा चुका है।
तब तो तुम शादी रोक सकती हो।
तेरी बहन उससे प्यार करती है और किसी दूसरे से शादी नहीं करेगी। अब तू ही बता मैं क्या करूं, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
ये सब बेइज्जती की बातें हैं। मेरे घर वाले तो रोज मुझे कोसते रहते हैं इस बात से।
तुम्हारे पति और घर वाले शादी में आएंगे ना?
आएंगे, मैं तो यही सोचती हूँ।
जी, मुझे आपसे कुछ कहना है।
मुझे भी तुमसे कुछ कहना है।
तो कहिए ना।
लेडीज फर्स्ट, पहले तुम बोलो।
<laughs> देखिए, आप और जूली बचपन के दोस्त हैं, है ना? तो जूली की शादी नहीं हुई और आपने शादी कर ली, वो बेचारी क्या सोचेगी? अगर उसके माता पिता होते तो अब तक उसकी शादी हो गई होती ना। उसके यहाँ घर में रहते हुए हमारा सुहागरात मनाना, हमारे बच्चे होना, ये सब ठीक नहीं लगता। आप क्या कहते हैं?
अब तुम क्या करोगी?
जूली की शादी करके उसे ससुराल भेजकर उसके बाद ही हम लोग सुहागरात मनाएं। क्यों जी, आपको ये अच्छा नहीं लगा?
ऐसा नहीं है, मैं खुद भी यही कहना चाहता था, लेकिन सिर्फ ये सोच रहा था कि तुमसे ये बात कैसे कहूँ। Thanks Nandini, मुझे दोस्त ही अच्छी नहीं मिली, वाइफ भी अच्छी मिली है। मैं बहुत लकी हूँ।
आप कहाँ जा रहे हैं?
मैं बाहर जाकर सोता हूँ।
आप क्यों जा रहे हैं? मैं ही चली जाऊंगी। दूसरे कमरे में जूली अकेली सो रही है, मैं उसके पास चली जाऊंगी। लाइए, लाइए ना। <laughs> Good night.
Oh, good night.
<laughs>
ए, ये क्या, तुम यहाँ इस वक्त कैसे?
मेरी कुंडली के हिसाब से मुझे अपने पति से 1 साल दूर रहना होगा। हम लोग सुहागरात नहीं मना सकते। मैं यहीं सो जाऊं please?
Good night.
Good night.
ए, तुम्हारे चेहरे पर इतना बड़ा मुहासा?
चेहरा है तो मुहासा तो होगा ही।
छे छे, इतने सुंदर चेहरे पर मुहासा अच्छा नहीं लगता। Wait here.
<laughs>
हाँ, चलो आओ, यहाँ बैठो। अरे बैठो।
अरे ये क्या कर रहे हैं आप?
फेशियल तुम्हारी सुंदरता को बढ़ाने के लिए। आओ।
क्या है?
जरा वहां देखिए, जरा उसे देखिए। कल ही तो शादी हुई है और अपनी बीवी के लिए इतना कुछ, और एक आप हैं, मुझे फेशियल तो नहीं करने देते, एक फेयर एंड लवली तक नहीं दिलाते हैं।
अरे उसकी बीवी सुंदर है इसलिए फेशियल करके देख रहा है। तूने अपना चेहरा आईने में तो देखा होगा ना? जा, जाकर काम देख। कितना भी फेशियल करने से गधा घोड़ा नहीं बन जाता। जा।
<laughs> कितनी अच्छी तरह धूप खिला रहा है।
अरे इस बाल को धूप दिखाने या ना दिखाने से कोई फर्क नहीं पड़ता।
जरा देखिए उन दोनों को, कितना प्यार है।
तुझे भी ऐसे ही करना है ना? चलो।
हाँ?
लो खाओ।
ये क्या है जी?
ठीक कर रहा हूँ। वो दोनों अंग्रेजों की तरह कॉर्नफ्लेक्स खा रहे हैं। तेरे लिए तो खाना बस ऐसे ही खिला सकते हैं। तुझे खाने वाने का कुछ पता है क्या? दिन भर घर में बैठकर बकवास करती रहती है, काम वाम है नहीं। चलिए फैशन करने।
नंदिनी, नंदू, नंद।
आती हूँ। हाँ।
मैंने क्या कहा था? जब मैं बाहर निकलूं तुम सामने होना, तुम्हारा चेहरा देखकर ही मैं बाहर निकलूंगा।
सॉरी, मैं भूल गई थी।
क्या सॉरी? चलो आओ। कम हरी अप। रेडी? हाँ
हाँ तैयार हूँ।
आंखें बंद कर लूं? आ जाओ।
आओ।
1 2, आंखें खोलूं क्या?
खोलो।
<laughs> ए!
ए बाय। <laughs>
<laughs> बाय।
बाय।
क्यों, तू भी ऐसा करना चाहती है क्या? चल करते हैं।
<laughs>
क्यों, आंख बंद करूं क्या? अब आ जाऊं?
आइए। अरे आंखें मत खोलिए।
मर गया। अरे
अब आंखें खोलिए ना। <laughs> हाँ?
चुप!
प्यार से भी कह सकते थे।
खेल खेलेगी ये, चोट लगा दिया मुझे।
हाँ?
अरे मर गया, बस हो गया, लिटा दो।
अरे अरे क्या हुआ इन्हें?
साहब तो गाड़ी ठीक ही चला रहे थे, एक ऑटो वाले ने धक्का मार दिया, पता नहीं किसका मुंह देखकर उठे थे।
हाँ? सुनिए जी, स्कूटर कहाँ है?
हाँ, यहाँ एक आदमी दर्द से करा रहा है, उसकी कोई परवाह नहीं। तुझे स्कूटर की पड़ी है, मेरी चिंता नहीं है, ताकि सिनेमा देखने जाते समय दांत दिखाकर ई कर सके तू। हाँ, अरे बाप रे।
ये कैसा रहेगा?
नहीं नहीं, वो ग्रीन वाला दिखाइए।
ये व्हाइट वाला अशोक पर अच्छा लगेगा ना?
नहीं नहीं, ये ग्रीन अच्छा लगेगा।
अरे रे, उसे ग्रीन कलर पसंद नहीं है।
उनके पास ऐसा एक भी शर्ट नहीं है, यही उनके लिए अच्छा रहेगा।
नहीं नहीं, व्हाइट उसका फेवरेट है, यही अच्छा है।
देखते हैं।
बेट लगाए कितने की?
100 की।
ओके
ओके। सुनिए, यहाँ आइए।
क्या है? क्या है, तुम दोनों का सिलेक्शन खत्म नहीं हुआ?
हाँ हो गया। ये ग्रीन वाला मैंने पसंद किया है और ये व्हाइट वाला इसने।
हाँ।
अब आपको कौन सा पसंद है ये आपको बताना है।
हाँ हाँ, ये ग्रीन कलर बहुत अच्छा है, मेरे पास भी नहीं है। हाँ, और वाइट मेरा फेवरेट रंग है। सो ग्रीन, वाइट, वाइट कलर के कपड़े तो मेरे पास बहुत सारे हैं, ग्रीन मेरे पास नहीं है, तो ग्रीन ओके, तुम्हारा सिलेक्शन ठीक है।
मुझे मालूम था इसी की पसंद पसंद आएगी।
<laughs> ये पैक कर दीजिए। Thank you. <laughs> सिर्फ 599।
हाँ, रीजनेबल है।
It's okay. अरे अरे अरे, मैं अपना हैंडबैग ऊपर भूल गई हूँ।
मैं डर रही थी कि तुम व्हाइट वाला पसंद करोगे। अच्छा हुआ तुमने नंदिनी के सिलेक्शन को पसंद किया। देखो, हर पत्नी का ये अभिमान होता है कि उसे अपने पति की पसंद बहुत अच्छे तरह से मालूम हो। अगर तुम कहते कि मुझे ये सिलेक्शन पसंद नहीं तो उसे अच्छा नहीं लगता, वो अपसेट हो जाती।
बहुत समझदार हो। तुम्हें पता था कि व्हाइट कलर मुझे पसंद नहीं है, इसलिए तुम मेरे लिए व्हाइट कलर पसंद करके लाई ताकि मैं उसकी ही टी शर्ट को पसंद करूं। हैं?
<laughs>
<laughs> <laughs> ठीक है ठीक है, नंदिनी आ गई।
चले?
चलें।
<laughs> आइसक्रीम पार्लर है ना, वहां ले लीजिए। जरा ये बॉक्सेस हटाइए तो।
श्योर। चीयर्स।
चीयर्स। मैंने कई दोस्त देखे हैं, लेकिन तुम्हारे जैसी दोस्ती नहीं देखी। क्या तुम दोनों घर से प्लान करके निकले हो या बाहर निकल के प्लान करते हो? बस यही बात मेरी समझ में नहीं आ रही है। नहीं, ये मेरी पसंद को पसंद करे इसलिए तुम दोनों ने कितना बड़ा ड्रामा किया। व्हाइट कलर इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं है, फिर भी इनके लिए तुमने व्हाइट कलर ही चुना। और इन्हें देखिए, इन्होंने भी ग्रीन कलर ही पसंद किया। तुम्हें क्या लगा मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है? मुझे बड़ा फक्र है तुम्हारी दोस्ती पर।
नंदिनी, वो क्या है कि
कुछ मत कहो, मैं सब कुछ समझती हूँ। तुम्हारी दोस्ती पर विश्वास करके 100 रुपए तो क्या, करोड़ों रुपए की बेट लगा सकती हूँ।
<laughs> भाई साहब, कितने दिनों से मैं आपसे जूली के लिए एक लड़का देखने के लिए कह रहा हूँ और आप कोई कदम ही नहीं उठाते।
मैं भी क्या कर सकता हूँ, मैं तो उसके लिए जी जान से लड़का ढूंढ रहा हूँ। लोग अभी तक तुम दोनों के बारे में गलत बात करते हैं और रिश्ते के लिए मना कर देते हैं। फिर भी देखता हूँ, कोई लड़का मिलता है तो बताता हूँ। चलता हूँ।
नंदिनी, नंदिनी चलो, देर हो रही है।
बस आ रही हूँ।
नंदिनी, हम शादी में चल रहे हैं, वहां साड़ी वाड़ी पहनकर चलना चाहिए। ये वेस्टर्न कपड़े क्यों पहन लिए?
क्यों, इसमें क्या बुराई है?
नहीं, हम लोग शादी में जा रहे हैं और वो भी दीदी की ननद की शादी में। इस ड्रेस में जाना मुमकिन नहीं होगा। वहां मॉडर्न ड्रेस पहनना मर्यादा के खिलाफ होगा।
मैं कुछ कहूँ तो आप बुरा तो नहीं मानेंगे ना?
<laughs> नहीं मानूंगा, बोलो।
मुझे साड़ी पहनना नहीं आता।
क्या कहा? तुम्हें साड़ी पहनना नहीं आता? लेकिन तुमने हमारी फर्स्ट नाइट में तो साड़ी ही पहनी थी ना?
वो मेरी माँ ने पहनाई थी।
माँ ने बांधी थी और तुमने अभी तक मुझसे ये छुपा कर रखा? <clears throat> ठीक है, अंदर चलो। <clears throat> आओ।
आपने दरवाजा क्यों बंद किया?
कहीं कोई मुझे बीवी की साड़ी बांधते हुए ना देख ले, इसलिए लाया हूँ।
<laughs> क्या आप मुझे साड़ी पहनाएंगे?
जाओ अब जल्दी से कोई अच्छी सी साड़ी लेकर आओ, जाओ।
<laughs> मैंने साड़ी
अरे रे, ये क्या कोई ऐसे साड़ी पहनता है? इधर आओ, मैं सिखाता हूँ। लाओ।
ये
हाँ, इसको ऐसे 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 प्लेट लगाते हैं और इसके बाद यहाँ ये इसे यहाँ पर फंसाते हैं।
<laughs> हेमा, ये बताओ डॉक्टर रमेश को इनवाइट किया है ना?
हाँ।
अभी तक आए नहीं?
ए <laughs>
हाँ, हेलो,
आइए आइए
आइए।
हेलो हेलो, कैसे?
आइए सर, आइए। हेलो हेलो डॉक्टर रमेश, आइए।
आइए।
Happy married life.
Congratulation.
Congratulation.
Thank you.
नमस्ते।
Congratulations.
नमस्ते।
नमस्ते।
हेलो।
जरा वहीं पर खड़े होइए, वीडियो उतारना है।
हाँ आइए ना। <laughs>
हाँ आओ ना, एक वीडियो ले लेते हैं। <laughs>
लंबा ग्रुप है, थोड़ा पास आइए, नहीं तो वीडियो नहीं बन पाएगा।
वो बोल रहे हैं ना, जाकर बैठ सकते हो, अगर नहीं दिखोगे तो क्या फर्क पड़ने वाला है। आप लोग भी ना, इतनी क्या जल्दी थी खाना खाने की? बड़े बड़े करोड़पति अपना काम काज छोड़कर शादी में आए हैं, उन लोगों को पहले खाने दिया होता। तुम तो एक साधारण वीडियो कैमरामैन हो, तुम्हें क्या जल्दी है? देखो नंदिनी, तुम लोग बाद में खा लेना। 1 मिनट है,
It's okay.
इधर आना, ये साफ कर दो।
रुकिए, क्या आप में जरा सा भी मैनर्स नहीं है? खाते हुए इंसान को कभी उठाते हैं क्या? और हम बिना बुलाए कभी नहीं जाती। आप खुद इनविटेशन देने आई थी। अगर इतना ही घमंड है तो क्यों बुलाया था हमें? इतने लोग यहाँ खाना खा रहे हैं, किसी को भी उठने के लिए कह सकती थी ना। मेरे पति क्या इतने गिरे हुए हैं?
नंदू कुछ मत कहो।
नहीं, आप चुप रहिए। मेरे पति आज एक आम इंसान जरूर हैं, लेकिन अगर वो कल को बड़े इंसान बन जाते हैं तो आप दोनों हंसते हुए इनके पास जरूर आएंगे। याद रखिएगा मेरी बात को। चलिए यहाँ से।
चांस ही नहीं है, ऐसा हो ही नहीं सकता।
मैं बोल रहा हूँ ना, ऐसा हो सकता है। 5000 का बेट लगाते हैं।
ओके।
चल।
हाँ
सर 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 sir sir एक मिनट प्लीज।
क्या है?
वो क्या है कि हम लोगों के बीच एक शर्त है, आप ही सॉल्व कर सकते हैं।
नहीं, जब भी तुम मुझसे बात करते हो मुसीबत में फंस जाता हूँ। तुम किसी और को देख लो।
शर्त आपको रख कर ही है।
क्या मुझे रखकर?
हाँ सर, आपके शरीर में एप्पल का साइज का तिल है। मैं कहता हूँ, ये कहता है कि तिल नहीं है सर।
मेरे शरीर में कहाँ तिल है ये तुम कैसे बता सकते हो?
बता सकता हूँ, मुझे तिल शास्त्र मालूम है। मैं एक आदमी के चेहरे को देखकर बता सकता हूँ कि उसके शरीर के किस अंग में कहाँ कहाँ तिल है सर। हाँ सर।
कितने की शर्त लगाई है?
5000 रुपए की।
5000 रुपए। कितनी बार मुझे फंसाया, आज तू फंसेगा तब तुझे पता चलेगा। हाँ। <laughs> एप्पल के साइज का तिल मेरे शरीर में है?
हाँ हाँ।
ये लो, ये <laughs> ये लो। <laughs> ये देखो, दिख रहा है क्या?
नहीं
हाँ। <laughs> पीठ पर तिल है क्या?
नहीं
<laughs> ए भाई, मेरे शरीर में तिल है क्या?
नहीं है।
<laughs> बहन जी, मेरे शरीर में तिल है क्या?
नहीं।
हाँ। <laughs> मेरे शरीर में तिल नहीं है। अब बोल क्या बोलता है?
सर, जरूरी नहीं कि शरीर में तिल हो, जांग में भी तो हो सकता है। पैंट उतारिए। हाँ।
ओके, तो वो भी देख लो। <laughs> ये पैर देखो, ये पैर देखो, ये पैर देखो।
नहीं है।
<laughs> अब यहाँ भी देख लो।
नहीं है।
<laughs> कहीं तिल नहीं है।
नहीं है।
<laughs> अरे खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो? अब जल्दी से इससे 5000 रुपए ले लो।
अरे तुझे अकल है कि नहीं?
<laughs>
ये मुझसे बोल रहा था कि तुझे रोड पर अंडरवियर में खड़ा कर देगा, खड़ा कर दिया ना। इधर सुन, कभी तूने किसी के शरीर पर एप्पल के साइज का तिल देखा है क्या? बेवकूफ, सबके सामने कपड़ा उतार कर इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो का एक्शन मार रहा था। शर्म भी नहीं आती बेवकूफ को। थू।
पिताजी, आप अकेले ही तो हैं, क्या आपको भी जाना जरूरी है?
तू तो जानता ही है कि मैं पोता पोती देखे बिना नहीं रह सकता हूँ। मैं कहीं दूर थोड़ी ना जा रहा हूँ, यहीं पास में मद्रास में हूँ, आता जाता रहूंगा।
अब हम तुम्हारी शादी में आएंगे। हम चलें?
जी अच्छा, हम चलते हैं।
चलो
ए बच्चों, ठीक से पढ़ाई करना, अच्छे मार्क्स लाने। हाँ।
ये लो पकड़ो।
वॉचमैन, यहाँ आना तो।
जी मैडम।
ये नल ठीक से बंद नहीं हो रहा, किसी प्लम्बर को बुलाकर इसे ठीक करवा दीजिए।
Sorry madam.
Thanks. <laughs> Mister, ये स्कूल है, यहाँ सिगरेट पीना मना है। बच्चे आपको देखकर बिगड़ जाएंगे, समझे?
क्या तुम इन्हें जानती हो?
ये चाहे कोई भी हो, लेकिन स्कूल के सामने सिगरेट पीना मना है। मिस्टर, आप सिगरेट नीचे डालिए।
तुझमें अकल नाम की चीज नहीं है। ये कौन है मालूम है तुझे? ये हमारे करस्पॉन्डेंट के बेटे हैं, समझी? ए, क्या सोच रही है?
मुझे इसकी परवाह नहीं, मुझे लगा मैंने बोल दिया। अगर वो डिसमिस करे तो करने दो। ये करस्पॉन्डेंट के बेटे हैं तो क्या हुआ?
अरे यार 11:30 बज चुके हैं, चल यहीं खाना खा लेते हैं।
नहीं यार, घर पर मेरी बीवी खाने पर इंतजार कर रही होगी। हाँ, मेरे खाना खाए बिना वो खाना नहीं खाती। <laughs> यही आदत हो गई अब।
हाँ, तू भाग्यवान है जो तेरी पत्नी ऐसी है। मेरी भी पत्नी है लेकिन बिल्कुल राक्षसी। तू जा।
ठीक है। ए, तुम लोग भी मेरे साथ चलो ना, मेरे घर पर ही खाना खा लेना।
नहीं नहीं, इतनी रात को तेरी बीवी बुरा मान जाएगी।
ठीक ठीक, मेरी पत्नी ऐसी नहीं है। मेहमानों को खाना खिलाने में उसे बहुत अच्छा लगता है। मेहमानों को देखकर मुंह बनाने वाली मेरी बीवी नहीं है, क्या समझे? हाँ।
हाँ? नहीं यार, तेरी बीवी को नहीं मालूम कि हम लोग आ रहे हैं। तुम दोनों का ही खाना बना होगा।
नहीं यार, हमारे घर में दो आदमियों का ज्यादा ही बनता है। अगर नहीं भी होगा तो कोई बात नहीं, थोड़ा इंतजार करना होगा। 10 मिनट में खाना बनकर तैयार हो जाएगा।
क्या 10 मिनट में?
हाँ यार, तू चलकर देखना।
क्या चले?
हाँ हाँ चल, बैठ बैठ।
हाँ हाँ चलो चलो
चलो, रेडी? हाँ
हाँ
चलो चलो।
हाँ चलो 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 आओ।
हाँ हाँ।
<laughs> नंदिनी,
क्या है, आधी रात को क्यों जगा रहे हो? रोज की तरह खाना टेबल पर रखा है, आप खाना खा लीजिए और सो जाइए।
शायद उसकी तबीयत ठीक नहीं है। चलो हम लोग खुद ही खा लेते हैं। हाँ, खाओ, ले लो।
इससे निकालो।
ठीक है ठीक है, ये तुम्हें, ये मुझे, और बाकी सब तुम्हारा हो गया। हाँ।
सुनिए, चिकन मैंने नौकरानी को दे दिया, और कुछ नहीं है, एक दिन मैनेज कर लीजिए।
Okay okay. <laughs> मैं परोसूं या तुम लोग खुद परोसोगे?
इसे परोसने की जरूरत नहीं है, रहने दो।
<laughs> जोक जोक। <laughs> लो।
बस बस उसे दो।
ए, <laughs> घी डालूं क्या?
ये खाना है ही कितना। ये क्या कर रहा है तू?
वो क्या है ना, वो मेरे खाना खाने के बाद ही खाएगी, इसलिए उसके लिए रख रहा हूँ।
सुनिए, खाना थोड़ा ही है, मैं पहले ही खा चुकी हूँ, मेरे लिए मत रखना।
ओ,
आप अकेले ही आए हैं या अपने भिखारी दोस्तों को भी लेकर आए हैं?
ओ,
उस मोटे को तो नहीं लाए हैं ना?
ओ, अरे यार, इतने से खाने के लिए इतनी बात सुननी पड़ी। चलता हूँ मैं, चलता हूँ। जिसमें इज्जत नहीं है वो खाना खाए। चलता हूँ।
थू। तुम्हारे अंदर जरा भी मैनर्स नहीं है। अपने दोस्तों को डिनर पर लाया था, तुमने इंसल्ट करके भगा दिया।
हाँ, आप जो कर रहे हैं वो ठीक है क्या? एक कुंवारी लड़की आपके घर में है और आप इस तरह अपने दोस्तों को आधी रात को लेकर चले आते हैं। कौन उससे शादी करेगा? मैं जानती थी कि आप अपने दोस्तों के साथ आए हैं, मैंने ये सब जानबूझकर कहा। गर्मा गर्म खाना मैंने हॉट पैक में रखा हुआ है, बैठिए, मैं अभी लाती हूँ।
कांग्रेट्स, इस बार तुम इंडियन टीम में जरूर सेलेक्ट हो जाओगे।
Thank you sir, thank you.
All the best.
अशोक रणजी ट्रॉफी क्रिकेट खेलने के लिए कब आ रहे हैं, कुछ मालूम है तुम्हें? हेलो
हेलो, मैं अशोक बोल रहा हूँ।
अशोक, बोलिए ना।
नंदिनी, मैच खत्म हो गया है और आज मैंने शतक जमाया है।
अच्छा, कॉन्ग्रेचुलेशंस।
Thanks. <laughs> मैं कल रात को घर आ रहा हूँ। ये बताओ, जूली क्या कर रही है?
वो प्रे कर रही है, बुलाऊं?
नहीं नहीं, उसे डिस्टर्ब मत करना, कहना मैंने याद किया है। Okay
bye.
मैं एक्शन कंपनी का मार्केटिंग मैनेजर हूँ। हमारी कंपनी नई मोटर बाइक लॉन्च कर रही है। ये लीजिए 10 लाख का चेक। हम आपको ब्रांड एम्बेसडर बनाना चाहते हैं।
अनाउंसमेंट तो हो जाने दीजिए, फिर कॉन्ट्रैक्ट की बात करेंगे।
इसमें कोई डाउट नहीं है सर, आप जरूर सेलेक्ट होंगे और सेंचुरी पे सेंचुरी बनाते चले जाएंगे। तब ढेर सारी कंपनी आपके आगे पीछे घूमेंगी। मैं सच कह रहा हूँ। चेक लीजिए प्लीज।
नहीं सर, पहले मुझे कंफर्म हो जाने दीजिए।
ठीक है, आपकी मर्जी सर। हम एक बार फिर से बात करेंगे। Okay, thank you, नमस्ते।
Thank you. नमस्ते।
कॉन्ग्रेचुलेशंस।
कॉन्ग्रेचुलेशन अशोक, दिल्ली से अभी फोन आया था, तुम इंडियन टीम में सेलेक्ट हो गए हो। 2 दिन में ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो जाएगा, तब तक तुम किसी को मत बताना। Okay? Okay sir. Thank you sir. Team में सिलेक्शन होने की खबर सुनकर नंदू और जूली कितनी खुश होंगी। नहीं नहीं, सस्पेंस ही रखता हूँ, कल पेपर पढ़कर ही पता चलेगा।
आप मेरा पीछा क्यों कर रहे हैं? मुझे डिस्टर्ब मत करो प्लीज।
जूली प्लीज मेरी बात तो सुनो।
मैं कुछ नहीं सुनना चाहती, आप जाइए यहाँ से।
प्लीज जूली मेरी बात सुनो।
आप यहाँ से जाते हैं या नहीं?
जूली,
ए!
अरे
अकेली लड़की को देखकर छेड़ता है तू? हाँ?
मैं जूली से,
क्या जूली? हाँ? तू उसे अनाथ समझता है क्या? उसका कोई नहीं है क्या?
अरे जल्दबाजी मत कीजिए, अरे जल्दबाजी मत कीजिए।
कोई नहीं समझता तू उसका। क्या बोला? हाँ?
अरे
अबे क्या बोला? हाँ?
मेरी बात तो सुनिए, मेरी बात सुनिए।
तेरी तो हाँ? अबे चाचा क्या करेगा देखता हूँ। हाँ।
मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। ए, तूने मुझे सबके सामने मारा ना, मैं तेरी जिंदगी रुला दूंगा।
ए, कौन किसे रुलाता है देख लेना। चल जा। अरे छोड़ तेरी तो।
Thanks.
हिचकियां रोकना चाहती हो तो चुपचाप पानी पियो।
समझ गई, पी लिया।
ये क्या है? <laughs> हैंडसम है, मैंने तो ऐसे ही कहा।
वैसे तुमने ये फोटो कहाँ से निकाली?
कल मैंने तुमसे एक किताब मांगी थी ना, ये उसी में था।
नंदिनी, मैं अशोक को कैसे बताऊं इस बात को?
अभी बता देती हूँ। अजी सुनिए तो, यहाँ आइए।
क्या है? क्या बात है?
कुछ नहीं, ये लड़का ढूंढने के लिए हमें तकलीफ देना नहीं चाहती, खुद ही ढूंढ लिया।
Is it? कौन है वो?
ये आप खुद ही देख लीजिए।
ए, ए, ए। <laughs> तू इसे कैसे जानती है?
ये हमारे स्कूल के सुपरिटेंडेंट का बेटा है।
कल सड़क पर तो उसे डांट रही थी।
वो क्या है कि उन्होंने कल मुझे सिनेमा थिएटर बुलाया था और आने में देर कर दी, इसलिए हम दोनों के बीच लड़ाई हो गई। जैसा कल तुम सोच रहे थे ये वैसी बात नहीं है।
आप क्या सोच रहे हैं? उसके मम्मी डैडी के घर जाकर उससे बात कर लीजिए, ठीक है? <laughs>
क्या हुआ?
टीम में माइकल सेलेक्ट नहीं हुआ, अशोक ही सेलेक्ट हुआ है।
हे भगवान, माइकल सुनेगा तो बहुत अपसेट हो जाएगा।
तू जल्दीबाजी में माइकल से कुछ बोल मत देना। 2 दिन के बाद मैं खुद ही माइकल को सब बता दूंगा।
नमस्ते सर।
नमस्ते।
Thank you.
क्या बात है?
बात यह है सर कि हमारी जूली और आपका सन माइकल एक दूसरे को चाहते हैं। क्या आप ये
जानता हूँ, मेरे बेटे ने मुझे सब कुछ बताया है।
<laughs> हम उनकी शादी के बारे में बात करने आए हैं।
<clears throat> हाँ, जूली से तुम्हारा क्या संबंध है?
जूली मेरी दोस्त है सर।
दोस्त मतलब?
जूली और हम दोनों बचपन से दोस्त हैं। उसके पिता की मौत के बाद वो हमारे साथ ही रहती है। हमारे सिवा उसका और कोई नहीं है।
बड़े बड़े और करोड़पति लोग मेरे लड़के के साथ अपनी लड़की की शादी करने के लिए लाइन में खड़े हैं। उनको छोड़कर एक मिडिल क्लास की लड़की जूली, उसके साथ मैं अपने बेटे की शादी करूं? बोलो।
वो एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं सर।
अच्छा, ये दोनों एक दूसरे को प्यार करते हैं तो जूली के साथ उसकी मैं शादी कर दूं, इसमें मुझे कितना लॉस होगा तुम्हें पता है? सोसाइटी में मेरा स्टेटस गिर जाएगा। अगर करोड़पति के घर में मैं लड़की देखूंगा तो समधी भी बिजनेस में मेरा हेल्प करेंगे। इन सबको छोड़ो, ये बताओ, मैं तुम्हारी बात मानता हूँ तो तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो?
आप जो भी कहेंगे सर।
इंडियन क्रिकेट टीम में तुम सेलेक्ट हुए हो, उसे तुम्हें छोड़ना होगा। क्रिकेट खेलने में मुझे इंटरेस्ट नहीं है, इसलिए मैं क्रिकेट टीम को छोड़ना चाहता हूँ। क्रिकेट बोर्ड को ये लेटर लिख के देना होगा। तुम सोच रहे होगे मुझे इससे क्या लाभ होने वाला है। जैसे तुम क्रिकेट को चाहते हो उसी तरह मैं अपने बेटे माइकल को चाहता हूँ। उसे पता चलेगा कि टीम में उसे सेलेक्ट नहीं किया गया है तो वो जान छोड़ देगा। टीम में तुम्हारे बाद उसी का नंबर है, इसलिए तुम अगर टीम से हट जाते हो तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। अगर यह शादी तुम्हें करनी है तो तुम्हें टीम छोड़ना होगा। जूली और माइकल की शादी तभी संभव है जब तुम टीम छोड़ दोगे, वरना मुश्किल है।
अगर ये जो कह रहे हैं वो आपने लिख कर दे दिया तो आप कभी नहीं खेल पाएंगे। जिन्होंने आपकी बेइज्जती की है, क्या उन्हें जवाब नहीं देना? अपनी बेइज्जती का बदला नहीं लेना आपको?
इस तरह बेकार घूमने से तुझे शर्म नहीं आती है क्या?
अरे ये अभी तक 10-5 रुपए के लिए भाई और पिताजी का मुंह देखता है, ऐसे लड़के को कौन लड़की देगा?
तुम तो एक साधारण वीडियो कैमरामैन हो, तुम्हें क्या जल्दी है?
ठीक है सर, मैं टीम से हट जाऊंगा।
एक और कंडीशन, जूली और तुम्हारे बीच फ्रेंडशिप है मैं मानता हूँ, लेकिन मेरे रिश्तेदार नहीं मानते। अगर जूली और माइकल की शादी तय हो जाती है तो फिर तुम्हें जूली के साथ घूमना फिरना बंद करना होगा। यही जूली के मैरिज लाइफ के लिए अच्छा होगा। क्या सोच रहे हो?
मैं जूली को देखे बिना रह सकता हूँ, लेकिन जूली मेरे बिना नहीं रह पाएगी।
तुम क्या करोगे, कैसे करोगे, ये मैं नहीं जानता। जूली की तुम सचमुच भलाई चाहते हो तो तुम्हें ये सब करना पड़ेगा।
ठीक है सर, जैसा आपने कहा वैसा ही होगा।
जाओ फादर से बोलकर अगले हफ्ते ही मैं मैरिज का अनाउंसमेंट करता हूँ।
मेरे जवाब पर तुम्हें अफसोस तो नहीं?
क्या मैं ये नहीं चाहूंगी कि मेरे हस्बैंड एक बड़े आदमी बने? चलो कोई बात नहीं, मेरे हस्बैंड एक पॉपुलर क्रिकेटर है ये कहने की बजाय मैं ये कहना ज्यादा पसंद करूंगी कि मेरे पति अच्छे इंसान हैं।
Thank you very much Nandini, लेकिन इस समझौते के बारे में जूली से कुछ मत कहना, नहीं तो वह शादी के लिए मना कर देगी। वो कभी नहीं चाहेगी कि मैं अपना मकसद छोड़ दूं। चलो चलते हैं। माइकल के पिताजी शादी के लिए मान गए हैं।
अगले हफ्ते चर्च में मैरिज की अनाउंसमेंट करेंगे।
Cheers!
सुनिए, शादी के लिए कर्ज लेना जरूरी है।
और क्या करेंगे?
मुझे ये ठीक नहीं लग रहा, इसलिए।
तो फिर क्या करें? जब तक वो इस घर में रहेगी तब तक इस घर का भला नहीं होगा। तुम क्या कुछ जानती भी हो? उसी दरिद्र के कारण क्रिकेट टीम में सिलेक्शन नहीं हुआ। अब किसी भी तरह उसे घर से निकालना है।
जूली चली गई।
सुनिए जी, आप दुखी हो, जूली दुखी हो, इससे अच्छा एक काम करते हैं, जूली को हमारे साथ इसी घर में रहने देते हैं।
क्या करें, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन उसकी ये चाहत पूरी तो करनी है ना। नंदिनी, टेबल पर चेन रखी थी, तुमने देखी क्या?
क्या है? नहीं तो।
टेबल पर चेन रखी थी, तुमने देखी क्या?
मैंने नहीं देखी। सर्फ तो नहीं है। अशोक, क्या तुम्हें मुझ पर शक है कि मैंने वो चैन चोरी की? क्या मैं इतनी गिरी हुई हूँ?
मैंने सोचा शायद तुमने गलती से उठा ली हो, इसलिए चेक कर रहा था।
नहीं, कुछ बोलने की जरूरत नहीं। तुमने मुझे चोर समझा ना? कोई बात नहीं, ये लो मेरी इस महीने की सैलरी और चले जाओ प्लीज।
मैंने जिंदगी में बहुत कुछ मिस किया है। बहुत सुंदर हो तुम। कोई बात नहीं।
अशोक, क्रिकेट टीम में सिलेक्ट होने के कारण माइकल आज शाम को एक पार्टी दे रहे हैं, तुम्हें भी शामिल होना होगा।
तुम्हारे जीनियस की सभी लोग प्रशंसा करेंगे। मैं क्या वहां ताली बजाने आऊं? मैं वहां नहीं जाऊंगा। तुम्हें जाना हो तो तुम जा सकती हो।
ए, कल क्लब पार्टी के फंक्शन में वीडियो कवरेज करने के लिए मैं अकेला ही चला जाता हूँ।
नहीं, तुम अकेले नहीं जाओगे, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा।
आओ, मैं तुमको पिताजी से मिलवाता हूँ। डैडी, जूली,
हाँ,
मुझे आशीर्वाद दीजिए aunty.
<laughs> God bless you.
जीती रहो बेटी।
मैं अभी आता हूँ।
ओके। हाँ,
हाँ, मैं तो बहुत खुश हूँ। <laughs> लेकिन एक बात देखी क्या तुम लोगों ने? <laughs> हाँ, अभी देता हूँ। हाँ,
हाँ, thank you sir.
Congratulations mister Michael D'Souza, आपको हमारी बाइक कंपनी के लिए एक ऐड करना है।
thank you sir. हाँ,
यह एडवांस 10 लाख रुपए, बाकी का अमाउंट कॉन्ट्रैक्ट के बाद मिल जाएगा।
ओह, ये क्या कह रहे हैं आप? मैंने तो अभी तक एक मैच भी नहीं खेला और ये एडवर्टाइजमेंट।
हमें पूरा विश्वास है कि आप जरूर स्कोर करेंगे। आप शतक पर शतक बनाते चले जाएंगे, तब सारी कंपनियां आपके पास आ जाएंगी, तब हमें चांस नहीं मिलेगा।
अच्छा जी।
Excuse me. Thanks Ashok कि तुम यहाँ आ गए।
मैं इस पार्टी में नहीं आया हूँ, वीडियोग्राफर के लिए आया हूँ। पहले पता होता कि इसकी पार्टी है तो आता भी नहीं। जाओ जाओ ना, अपने गेस्ट को देखो, जाओ।
<clears throat> तुम यहाँ क्यों आए हो?
सॉरी सर, मैं पार्टी में नहीं आया हूँ, वीडियोग्राफर के साथ आया हूँ। अगर पहले पता होता कि आपकी पार्टी है तो मैं कभी नहीं आता।
सुनो, कवरेज किए हो इसलिए ये लेते जाओ।
जी, मुझे पैसे की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं चलता हूँ।
मालूम नहीं आजकल अशोक को क्या हो गया है। कहता है मैं उसके लिए अनलकी हूँ।
मैं टीम में सेलेक्ट हो गया हूँ और वो नहीं हुआ। यही जलन है उसे, वही दिखा रहा है।
मैं नहीं चाहती माइकल मेरे कारण अशोक का मूड ऑफ हो। तुम जल्दी से जल्दी उसे जल्दी से बुला कर ले आओ।
मैं मम्मी पापा से बात करके उन्हें बुलाने के लिए भेजता हूँ। ओके?
कुछ दिनों से तुम मुझ पर बहुत गुस्सा कर रहे हो अशोक। मुझे मालूम नहीं कि मैंने क्या गलत किया है। अगर गलती हो गई हो तो मुझे माफ कर देना अशोक। देखो गुस्सा तो ठीक है, लेकिन मेरी शादी में आना मत भूलना, क्योंकि तुम्हारे बिना मेरा कोई नहीं है अशोक। 2 दिन में एक बार फोन जरूर करना अशोक, क्योंकि तुम्हारी आवाज़ सुने बगैर मैं नहीं रह सकती। महीने में एक बार घर भी जरूर आना, क्योंकि तुम्हें देखे बिना भी नहीं रह सकती। अच्छा मैं चलती हूँ अशोक, बाय नंदिनी।
बुरा ना मानो तो एक बात कहूँ,
कहिए।
जूली को देखे बिना या बात किए बिना नहीं रह सकता, इसलिए कहीं दूसरी जगह चलते हैं। मेरा एक दोस्त मुंबई में रहता है, वो कह रहा था कि तुम मुंबई में आ जाओ, वो मुझे नौकरी दिला देगा। तुम कपड़े तैयार रखो, मैं वीडियो की दुकान बेचकर उसके पैसे जूली को देकर आता हूँ।
अच्छा, okay okay, 1 second. Michael, team में तेरे सेलेक्ट होने की खुशी में गोरेगांव में स्पोर्ट्स क्लब वालों ने आज शाम को एक पार्टी का इंतजाम किया है। टीवी पर लाइव टेलीकास्ट होने वाला है। अभी भी किसी प्रोग्राम में जा रहे हो क्या?
नहीं डैडी, आज एक प्रोग्राम है, चर्च जाकर आने में थोड़ी देर हो जाएगी।
हाँ सर, हम लोग ठीक 6 बजे पहुंच जाएंगे। माइकल थोड़ा लेट से आने वाला है। ओके।
<laughs> Thank you sir, मेरे बेटे को टीम में सेलेक्ट करने के लिए।
आपने तो आसानी से thanks कह दिया, लेकिन माइकल को सिलेक्ट करने के लिए मुझे बहुत तकलीफ उठानी पड़ी है। हर स्टेट वाले अपने अपने स्टेट के खिलाड़ी को सिलेक्ट करना चाहते थे, लेकिन उन लोगों को मैंने माइकल को सिलेक्ट करने के लिए मना लिया। ये काम इतना आसान नहीं था, मुझे बड़ी मेहनत करनी पड़ी है। अच्छा ये बताओ, तुम अशोक को कैसे संभालोगे?
<laughs> उसके घर में रहने वाली जूली माइकल को चाहती है। माइकल और जूली की शादी करने के लिए मैंने उससे टीम छोड़ने का कंडीशन रखा था, वो मान गया।
ये बात जूली को किसी दिन पता चल गई तो?
ये पता नहीं चले इसीलिए जूली के साथ उसकी फ्रेंडशिप भी छुड़वा दी, सब ठीक हो गया।
नंबर 1 बिजनेसमैन है सर आप तो। <laughs>
<laughs> आओ माइकल, सारे लोग तुम्हारा ही इंतजार कर रहे हैं, कम।
Hello sir.
Welcome Michael, आओ।
इसकी जरूरत नहीं है, उधर ही रखो।
गोरेगांव स्पोर्ट्स क्लब की ओर से मैं माइकल डिसूजा का स्वागत करता हूं।
लेडीज एंड जेंटलमैन, आप सब जानते हैं कि यह फंक्शन किस लिए रखा गया है। गोरेगांव स्पोर्ट्स क्लब से मिस्टर माइकल डिसूजा को इंडियन टीम में पहली बार सेलेक्ट किया गया है। इसी खुशी में हमने यह फंक्शन रखा है। मिस्टर माइकल डिसूजा ने क्रिकेट के लिए अपनी पूरी जिंदगी लगा दी थी और आज ये इंडियन टीम में सेलेक्ट हो गए हैं। ये हमारे लिए एक आदर्श है। क्रिकेट कई लोग खेलते हैं, लेकिन उनमें से अधिकतर इंडियन टीम में सेलेक्ट नहीं होते। इसका कारण है क्रिकेट बहुत ही कठिन खेल है। इसके लिए टाइमिंग करेक्ट होनी चाहिए, कंसंट्रेशन होना चाहिए, डेडिकेशन होना चाहिए, तभी आपका सिलेक्शन होता है। और ये डेडिकेशन हमें माइकल के खेल में देखने मिलता है, तभी उनका सिलेक्शन हुआ है। इनके इंडियन टीम में सिलेक्शन से हम लोगों को कोई आश्चर्य नहीं है। और अब मिस्टर माइकल डिसूजा आपसे कुछ बात करेंगे।
Thank you sir.
आज वो जहां तक पहुंचा है उसके जिम्मेदार आप हैं।
छी नंदिनी, माइकल कौन है? हमारी जूली का होने वाला पति है। माइकल बड़ा आदमी बनेगा तो जूली का ही फायदा ना। अगर जूली खुश है तो हम भी खुश रहेंगे।
आप सबको मेरा प्रणाम। आज आपके सामने मैं इस पोजीशन में जैसे भी खड़ा हूं, इसका कारण है मेरे पिताजी। सभी के माता पिता सवेरे उठ के पढ़ने के लिए कहते हैं, लेकिन मेरे पिताजी क्रिकेट प्रैक्टिस करने के लिए कहते थे। +2 के एग्जाम के टाइम भी मेरे डिस्टिंक्शन लेवल के खेलने का एक ऑफर आया। मैं थोड़ा बहुत कंफ्यूज था कि मैं क्या करूं। मैंने जाकर पिताजी से पूछा। पिताजी की जगह कोई और होता तो पहले यही कहता कि पहले जाकर एग्जाम दो, ये खेलना वेलना तो सारी जिंदगी लगा ही रहता है। लेकिन मेरे पिताजी बोले पहले मैच खेल लो, एग्जाम अगले साल दे देना। मैंने उनकी सुनी, उन्होंने मुझे पूरा सपोर्ट दिया है।
चलिए यहाँ से।
सुनने दो ना, माइकल आगे क्या कहने वाला है।
देखिए, आप उसकी बातें सुन सकते हैं, मैं नहीं सुन सकती। चलिए चलते हैं यहाँ से, ट्रेन में बैठते हैं।
बचपन में मैंने जो कुछ भी मांगा मेरे पिताजी ने मुझे ला के दिया, लेकिन इस क्रिकेट टीम की सिलेक्शन को बिना मांगे ही उन्होंने मेरी झोली में लाके दे दिया। मैं जानता हूं ये सिलेक्शन मेरा मेरी टैलेंट की वजह से नहीं, किसी के टीम से हट जाने की वजह से हुआ है। इतनी देर से मेरी प्रशंसा की जा रही है, लेकिन इसका हकदार मैं नहीं, कोई और है। इसका हकदार है, असली हकदार मिस्टर अशोक। जी हाँ, सबसे पहले क्रिकेट टीम में सेलेक्ट हुए थे मिस्टर अशोक। लेकिन ये मुझे कैसे मिला, आप ये जानना चाहते हैं ना? ये खड़ी है ना जूली, मैं इससे प्यार करता हूँ। क्रिकेट टीम से हट जाने के लिए मेरे पिताजी ने अशोक से शर्त रखी, जूली की शादी मेरे बेटे से करानी है तो तुम्हें क्रिकेट टीम से हटना पड़ेगा। एक इंसान अपने दोस्त के लिए सब कुछ छोड़ सकता है, लेकिन अपने लक्ष्य को नहीं। लेकिन अशोक ने सब कुछ छोड़ दिया अपनी दोस्ती के लिए। ऐसी दोस्ती को देखकर मिस्टर अशोक, मेरी जिंदगी धन्य हो गई। फ्रेंडशिप तोड़ने के लिए वो लोग यहाँ से कहीं और चले गए और जूली की नज़रों में अपने आप को गिरा दिया। मेरे पिताजी ने जूली और अशोक की फ्रेंडशिप तोड़ने के लिए भी अशोक के सामने एक शर्त रखी थी, जूली से शादी करानी है, जूली से नाता तोड़ना होगा। मुझे ये सारी बातें अभी अभी पता चली हैं, पहले मुझे नहीं पता था।
मैं जो कुछ भी कह रहा हूँ सच कह रहा हूँ। मुझे इससे पहले ये सब कुछ नहीं पता था। I am sorry Julie, ये सब मेरे पापा ने किया है, मैंने कुछ नहीं किया है। यहाँ के सिलेक्शन कमेटी मेंबर से मेरी एक विनती है, किसी के हटाए जाने से मैं नहीं खेल सकता। अगर खेलूंगा तो मेरी आत्मा कोसेगी और मैं स्कोर नहीं कर पाऊंगा। इसलिए आप लोग प्लीज मिस्टर अशोक को ही सिलेक्ट कीजिए, प्लीज।
अशोक शहर छोड़कर जा रहा है।
चलो स्टेशन चल के देखते हैं। तुम अशोक को ढूंढो, मैं कार पार्क करके आता हूँ।
ठीक है।
यात्री कृपया ध्यान दें, दादर से चेन्नई जाने वाली चेन्नई एक्सप्रेस थोड़ी देर में प्लेटफॉर्म नंबर 3 से रवाना होगी। यात्रियों से निवेदन है कि वो अपना स्थान ग्रहण करें।
दिल के बगिया में एक मौसम है सवरा, बसंती मौसम में एक खुशबू है बिखरा। दिल के बगिया में एक मौसम है सवरा, बसंती मौसम में एक खुशबू है बिखरा। एक फूल खिला जिससे भंवरा मिला, मिलके दोनों हंसे और हंस रहे। दिल के बगिया में एक मौसम है सवरा, बसंती मौसम में एक खुशबू है बिखरा।
ये!
Yeah, that's it. Very good.